दोस्तो अगर आप अपने thumbnail में arrow लगाना चाहते हैं, underline करना चाहते हैं, marking करना चाहते हैं, उसमें symbol का color change करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे, इसके बारे मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, इस वीडियो में अंतक बने रहे हैं हमारे साथ, सब कुछ मैं इस Q9 पर क्लिक करना है, उसके बाद अपना thumbnail आपको चूज कर लेना है, जो भी thumbnail बनाए होंगे, उसको चूज कर लेना है, अगर आपको नहीं आता है thumbnail बनाना है, तो इस पर भी मैं बहुत सरा वीडियो बनाया हूँ, उसका link मैं description box में दे दूँगा, और in screen में भी वहां पर ड Q9 में क्या चीज बताया गया है, इस तरह से आप इस चीज को अच्छी तरह से समझ पाएंगे, मैं आपको इस्टे बाइस्टे बताने वाला हूँ, तो देखिए सबसे पहले मैं एक यहां से ले लेता हूँ, कोई भी एक thumbnail मैं यहां से select कर लेता हूँ, जैसे कि यहां पे मै यहां पे symbol add करना है, arrow का, अब यहां आपको layer पे click करके, यहां layer पे जैसे आप click करेंगे, उसकी बाद यहां hand writing है, यहां पे click करना है, उसकी बाद देखिए यहां जो है symbol है, यहां से आप और भी symbol add कर सकते हैं, जैसे कि यहां पे arrow का symbol है, यहां पे arrow का symbol है, अब मैं arrow का symbol select करके रखाऊ रेड तो यहां से आपको और भी color आप select कर सकते हैं अब मैं यहां पर आपको दिखाता हूँ जैसे यहां पर arrow का option डालना है तो इस तरह से आप arrow डाल सकते हैं अब इसको आप बड़ा छोटा करना चाहते हैं तो कैसे करेंगी यहां पर आपको hand writing पर जोटा यहां से आप रोटेट भी कर सकते हैं, अब इसको अगर आप हटाना चाहते हैं, तो कैसे हटाएंगी, यहां पे आपको pencil के icon पे click करना है उसके बाद यहां पे आपको click कर देना है तो यह remove हो जाएगा उसके बाद आपको अगर दुसरा डालना है तो कैसे डालेंगे यहां पे आपको symbol पे click करना है और यहां पे आपको click कर देना है यहां जैसे कि यहां पे circle है तो यहां पे जैसे म आप इसको बड़ा छोटा करना चाहते हैं तो इस तरह से आप यहां पर किलिक करके बड़ा छोटा भी कर सकते हैं इस तरह से और इसका जो है आप बड़ा करना चाहते हैं जैसे साइड में जो है आप देख सकते हैं कि यहां पर जैसे कि मैं आपको बताता हूं यहां पर जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पे, मैं color इसका change करके दिखाता हूं, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, और यहाँ से ok कर दूँगा, अब मैं यहाँ पे इसको remove कर दूँगा, और ऐसे जैसे मैं यहाँ पे underline करूँगा इस तरह से, तो इस तरह से यह सो करेगा अब जो है इसको एड़ेस्ट करना है यहां पर क्लिक करेंगे हैंड राइंटिंग पर और यहां पर इस तरह से इसको एड़ेस्ट कर लेंगे अपने कोर्डिंग जितना आप रखना चाहते हैं इसको कर सकते हैं और यहां से पेंसिल के निसान पर क्लिक करेंगे और यहां से रिमूब भी कर सकते हैं इस तरह से आप उसके बाद यहां से अगर आप साइज इसका बढ़ाना चाहते हैं जैसे यहां पे यहां पे क्लिक करेंगे और इस पे जैसे कि मैं यहां पे क्लिक करता हूं तो इस तरह से यहां पे यह सो करेगा इस तरह से इस तरह से इस इसको remove कर देता हूं अब मैं symbol पे click करता हूं और यहां पे मैं click करता हूं और इस तरह से जैसे आप इस तरह से करेंगे तो इस तरह से यह show करेगा अब इसका color मैं आपको change करके दिखाता हूं यहां से क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको क्रोस का निसान डालना है कैसे करेंगे यहाँ पर क्रोस की निसान पर क्लिक करेंगे यहाँ पर और इस तरह से यह क्रोस हो जाएगा इस तरह से आप क्रोस भी कर सकते हैं अगर इसको हटाना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे हट यहां पर क्लिक करेंगे और इस तरह से इसको अंडरलाइन कर सकते हैं असानी से उसके बाद इसको मैं हटाता हूं उसके बाद देखिए यहां पर मैं क्लिक करता हूं और इस तरह से यह सो करेगा इस तरह से देखिए इस तरह से यह सो कर रहा है तो इस तरह से आप और भी इसम को Change कर सकते हैं अपने Coding मैं यहाँ और दिखाता हूँ यहाँ पर किसी चीज को और आपको सरकल डालना है और वहां मारकिंग करना है आप देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हूं और इस तरह से दखिए इस तरह से यह सो कर रहा पूरी तरह से जो है मार्किंग हो गया अब यहां से मैं इसको हटाता हूं और यहां से देखी इस तरह से यहां किसी चीज को जैसे आप लाइब में अपने वीडियो में लिखते हैं लाइब वीडियो तो इस तरह से आप करके इस तरह से सिंबोल डालके इस तरह से आप सिंब मार्किंग करते हैं दोस्तों यहां से मैं इसको हटा लेता हूं और यहां पे और भी यहां पे आपको क्लिक करके दिखाता हूं जैसे कि यहां पे है इसको जैसे मैं क्लिक करूंगा तो इस तरह से सो कर रहा है उसके बाद यहाँ पर सिंबल पर मैं क्लिक करता हूँ एरोपे तो इस तरह से यहाँ सो कर रहा है तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर Marking करते हैं, Underline करते हैं, Circle करते हैं, तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि आपको वीडियो helpful लगा होगा, तो वीडियो ko like किजिए, यह चैनल को subscribe किजिए, बेल आइकन को प्लेस किजिए ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए दोस्तों इसको एक्सपोर्ट करने के लिए आपको यहां पर क्लिक करना है एक्सपोर्ट पर यहां पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहां से एक्सपोर्ट हो जाएगा सेब केप्चर एंड से पर क्लिक कर लेना है तो एक्सपोर्ट हो जाएगा आपके फाइल में चला जाएगा